हाई गाईज कैसे हैं आप लोग आई होप सब कुल बढ़िया चल रहा है तो आज हमारे पास आ चुगा एंफिनिक्स नोट 12 आई यह डिवाइस आज ओफिशल फिलिप कार्ड पर लॉंच हो चुगा है जो प्राइस पोइंट है 11,000 रुपए चार जीबी 64 जीबी वेरेंट का लेकिन अभी अगर आप इंट्रोडेक्टिव ओफर में इस फोन को परचेस करते हो तो 9,9999 के प्राइस पंट पर आप इसको ले सकते हो अब यह डिवाइस काफिया तक आपको नोट 12 के सिमिलर देखने को मिलता है लेकिन कुछ कंडिशन में उससे थोड़े बैटर स्पैक् आप इस फोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए तो वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहे ना तो गैस यह है इसका बॉक्स पैकेजिंग टिपिकल नोट सिरीज वाली ही पैकेजिंग है बॉक्स के उपर अगर आप देखोगे ना तो यहां पर आपको इस बार इस फोन के साथ में जीओ का एक एक्स्क्लूजिव ओफर देखने को मिलता है जिसमें एकजार रिपी का फ्लैट कैश्बेक आप जीश सकते हो अगर आप इस फोन को पर्चेस करते हो अब यह चीज कैसे काम करती है उसके बारे में आगे बात करेंगे अभी बॉक्स कंटेंड के उपर एक नजर डाल लेते हैं तो बिल्ट क्वालिटी तो काफी अच्छी है अब देखो यह जो कैमरा वाला पार्ट है यहां थोड़ा सा बाहर होनी की वज़े से आपको इसक्रेचेस वगरे देखने को मिल सकते हैं तो ऐसे के अंदर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि सेफ इंसाइड आप यहां पर सिल प्राइमेज की बैटरी होने के बाउजूर डिवाइस का जो वेट मेनेजमेंट है जो थिकनेस वगर है वो इन्होंने काफी एच्छे से किया है फिजिकल ऑवर्विव की बात करें तो बोटम साइड में 3.5 ओडियो जैक है इसके लाव प्राइमरी माइक चार्जिंग के ल तो जो भी बेस विरेंट परचेस करेगा उसको अगर एकस्पेंड करना है तो आप मेमरी कार के तुरू एकस्पेंड कर सकते हो अब टू 512 जे भी अब बात करते हैं फ्रंट साइड की तो डिस्पले में यहाँ पर आपको 6.7 इंचिस का एक फुल एचिरी प्लस डिस्पले देखने को मिलता है जो कि एक AMOLED पैनल है अभी एक ड्रॉप नॉच डिस्पले है जो कि देखा जाए तो अफडेटेड हो चुका है बट यहाँ पर AMOLED पैनल है साथी साथ जिस प्राइस पोइंट पर यह आता है हम इसको कंसिडर कर सकते हैं क्योंकि अभी के टाइम अगर देखोगे ना तो कुछ ऐसे ब्रैंड भी है जो 15-16,000 के प्राइस सेग्मेंट के अंदर आपको एक TFT LCD डिस्पले ओफर करते हैं वो भी ड्रॉप नॉच डिस्पले के साथ तो कंस्वर यह तो उनसे फार बैटर है बाकि डिस्पले के अंदर बेजल्स काफी एच्छ है वी काफी एच्छी देखने को मिल जाईगी। अब साउंड क्वालिटी की अगर बात करें तो फोन में आपको dual stereo speakers देखने को मिलते हैं मतलब इस प्राइस बजट में आपको dual stereo speakers देखने को मिल रहे हैं जो कि काफी सही है डीसन क्वालिटी का साउंड आपको इनके साथ में अब बात करेकर सोफ्ट्वेर को लेकर तो यहां पर थोड़ा सा इंप्रूमेंट आपको देखने को मिलेगा यह डिवाइस आउट ऑफ दी बॉक्स एंड्रोइड 12 के साथ में आता है जो कि इन्फिनिक्स के एकस्टम यूई एकस्टेक्स के 12.0 वर्जें बेस्ट लाष्ट एर इंफिनिक्स 12 के मुकाबले यहां पर आपको सोफ्ट्वेर थोड़ा सा बेटर देखने को मिलेगा फीचर आपको भर-बर के देखने को मिलेंगे और काफी इच्छे से इन्होंने सफ्ट्वेर को अप्टम देखने को मिलेगा अब आप इस कैस्ट बेक को कैसे अवेल कर सकते हैं तो आपको जीओ का सिम कार्ड अपने फोन में एंटर करना है उसके बद माई जी अप्लिकेशन में जाना है प्रोफाइल ऑपशन में जाकर आपको आप पर उपफ़र को एकसेप्ट करना है उसके अब बात करें जिवाइस के पर्फोर्मेंस की तो यहां पर आपको MediaTek Helio G85 का चिपसट देखने को मिलता है जो Note 12 था वहां पर आपको G88 देखने को मिलता था या इन्होंने G85 यूज किया है तो प्रोसेसर में इतना कोई खास बड़ा डिफरेंस नहीं है पर्फोर्मेंस आप आप इस फोन के साथ में अच्छी खासी कर सकते हूँ लाइक यहां पर BGMI की मैं बात करूँ तो 40 एपिस तक का जो गेम प्ले है उसका option आपको देखने को मिलता है बाकि अगर आप जाइरो प्लेयर हो तो फोन का जो जाइरो स्कोप है वो इतना अच्छे से optimize नहीं है तो आ आपको 33 वोट की fast charging का support देखने को मिलेगा अब अगर आप इस फोन को अगर चार्ज करते हो तो 0 से 100% चार्ज करने में आपको लगवग एक गंटे 30 मिनट के आसपास का time लग जाएगा अगर बात करें बैटरी बैकप की कि वो कितना देखने को मिलता है तो अभी तक जितना मैंने इसको test करके देखा है एक से धीर दिन का बैटरी बैक आपको इस फोन के साथ में आराम से मिल जाएगा अगर बात करें नैटो करें रिशेप्शन की तो यह एक 4G डिवाइस है ड्यूल वोल्टी को support करता है 4G प्लस का जो फीचर है वो आपको देखने को नहीं मिलेग को मिलती है और जो श्टूरेज टाइप है वो आपको EMCC का देखने को मिलेगा श्टूरेज को आप यहाँ पर डेरिकेटेड माइं रूटी कार्ड के तुरू जो है एकस्पेंड भी कर सकते हैं इसके लाब आप रैम को भी अप्टू 7GB तक एकस्पेंड कर पाएंगे क्यों क्योंकि यहां पर आपको virtual RAM का सपोर्ट देखने को मिलता है अब वीडियो में आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं इस फोन के कैमरा को लेकर तो पीछे की तरफ आपको तीन कैमरा सेंसर मिलते हैं बट काम का सिर्फ एक सेंसर है वह है 50MP का सेंसर फ्रंट की बात करें तो daytime में अगर आप photos लेते हैं तो आपको details काफी अच्छे देखने को मिलेंगे इवन जो light control है dynamic range उसको भी camera काफियत तक manage कर लेता है अगर बात करें portrait shots की तो वहाँ पर भी आप decent type के photos यहां पर निकाल सकते हैं background blur काफी अच्छे से कर देता है अगर बात करें low light photography की तो depend करता है कि कैसी lighting condition में अगर आप अच्छी lighting condition में photos लेते हैं तो आपको noise बहुत कम देखने को मिलेगा और photos में details भी काफी अच्छे होते हैं लेकिन अगर lighting condition अच्छी नहीं है तो वहाँपर आपको photos में हल्का सा noise देखने को मिलेगा सात यась सा थोड़े से soft tone के साट में आते हैं अब वहां पर आपको हलका सा फोटोस में नोईज देखने को मिलेगा और थोड़े से सॉफ्ट टोन के साथ में आते हैं लेकिन अवरॉल जो शोट होते हैं वो काफी बढ़िया होते हैं बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है बस सेलफी केमरा के अंदर डाइनमिक रेंज पर इंफिनिक्स को थोड़ा सा काम करने की ज़रत है लेकिन अगर आप HDR एनेबल करकर यहां पर फोटो लेते हैं तो काफी तक आप अच्छे फोटोस यहां पर निकाल सकते हैं अगर वीडियो की सपोर्ट आपको दोनों ही कैमरा के अंदर देखने को नहीं मिलता आप सबसेलाथ में फाइनल वर्डी की बात कर लेते हैं कि फोन आपको लेना चाहिए फिन नहीं लेना चाहिए तो गैस देखो अगर आप मल्टीमीटर कंजूप्शन थोड़ा ज्यादा करते हो और वजट चार्जिंग का सपोर्ट है वो भी आपको देखने को मिल रहा है फोन के कैमराज भी काफी डीसंट देखने को मिलते हैं अब अगर प्राइस पॉंट की बात करें तो इसका जो बेस विरिंटरे चार्ज भी 64 भी इसका प्राइस पॉंट है 11,000 पर लेकिन अभी अगर आप इ ऐसे के अंदर यह जो earbuds है जो कि clone को पिये Apple AirPods Pro की यह मैं आप में से केसी एक बंदे को दे दूँगा इसका रिव्यू ओलरडी चैनल के उपर डाल रखा है नहीं देखा है तो जाकर देख लेना अब इसे 500 लाइक का जल्दी से target पूरा कर दो ताकि इसका हम giveaway कर दे फिलहाल के इन फ्रिक्स नोट 12Y को लेकर इस वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका ब बहुत बद्यनेबाद आई सुगा जिन्दी नाक्स वीडियो